You are most welcome at our channel LAJAWAB KHANA SWAD KA NAZRANA। ठंड भी शुरू हो गई है और फेस्टिव सीज़न भी आ रहा है और फेस्टिवल्स में केक बहुत ही पसंद किया जाता है, तो क्यों ना इस त्यौहार केक घर में बनाया जाए। इस रेसिपी को फॉलो करके आप भी खुद केक बना लेंगे और वो भी एकदम परफेक्ट, सॉफ्ट, फ्लफ़ी और चॉकलेटी, जो बच्चों बड़ों सभी को पसंद आने वाला है। तो आज हम बनाएँगे LAJAWAB CHOCOLATEY CAKE complete Icing के साथ। तो बने रहिए एंड तक मेरे साथ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ एक बाउल में मैंने लिया है एक तिहाई कप ऑयल। आप बटर या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तिहाई कप दही और चीनी पिसी हुई लेंगे आधा कप और दो टेबलस्पून, मतलब एक कप से थोड़ा कम। अब हम इस मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे और फिर बीटर की हेल्प से अच्छे से मिक्स करेंगे पाँच से सात मिनट। आप चाहें तो हैंड विस्कर से भी कर सकते हैं। तो देखिए अब सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और ये एक स्मूथ सा मिक्सचर हमारा तैयार हो गया है। अब हम इस पर एक छन्नी रखेंगे और इसमें डालेंगे एक कप मैदा और इसे छान लेंगे। छान लेने से इसमें अगर कोई इम्प्योरिटी वगैरह होती है तो वो निकल जाती है और मैदे में बहुत सारी एयर पॉकेट्स भी बन जाती हैं, जिससे हमारा केक सॉफ्ट और स्पंजी बनता है। अब हम इसी छन्नी में डालेंगे एक चौथाई कप कोकोआ पाउडर और एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और आधा टीस्पून बेकिंग सोडा। इन सब चीज़ों को भी हम छान लेंगे। कुछ गुठली सा हो तो वो भी निकल जाता है, वरना ये केक में अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए छानना ज़रूरी होता है, क्योंकि इससे जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं उसमें एयर पॉकेट्स बन जाएँगे और दूसरा कोई भी इम्प्योरिटीज़ या लम्स वगैरह होगा तो वो निकल जाएगा। अब हम ड्राई और वेट दोनों इंग्रेडिएंट्स को हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, इस तरह से cut and fold, cut and fold method से इसे धीरे-धीरे से मिक्स कर लेंगे। अब देखिए सारे इंग्रेडिएंट्स आपस में मिक्स हो गए हैं। तो अब हम लेंगे आधा कप दूध, जो ना ही गर्म है और ना ही ठंडा है, इसे हमें रूम टेम्परेचर पर ही लेना है। दूध को हम थोड़ा-थोड़ा डालते जाएँगे और मिक्स करते जाएँगे, एक साथ सारा नहीं डालेंगे, बस डालेंगे थोड़ा-थोड़ा और कट एंड फोल्ड याद रखिए, इसी मेथड से हम इसे मिक्स करेंगे हल्के हाथों से। तो इसमें आधा कप दूध पूरा यूज़ हो गया है और ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। केक का बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है।
अब हमें लेना है एक केक टिन जिसमें आप केक को बेक करेंगे। तो ये आप स्टील का भी ले सकते हैं, एल्युमिनियम का भी ले सकते हैं, कोई भी बर्तन आप ले सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे और इसको ग्रीस कर लेंगे अच्छे से हर तरफ से। फिर इसमें बटर पेपर या बेकिंग पेपर लगाएँगे और अगर ये दोनों नहीं है तो आप प्लेन ए फोर साइज़ का पेपर भी काट कर लगा सकते हैं। और पेपर पर भी हल्का सा ऑयल लगा देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे केक का मज़ेदार बेहतरीन चॉकलेटी बैटर। देखिए बन रहे हैं ना रिबन्स की तरह बिल्कुल, इसी को हम रिबन कंसिस्टेंसी कहते हैं। जब हम बैटर को डालते हैं तो ये रिबन की तरह बनता है। यही परफेक्ट कंसिस्टेंसी होती है कोई भी केक जब भी बनाइए। और बैटर को पूरा केक टिन में डालने के बाद इसको हम इस तरह से टैप टैप करना है चार से पाँच बार। इससे क्या होगा कि ये अच्छे से बराबर भी हो जाएगा और जो भी एयर वगैरह अंदर होगी वो निकल जाएगी। अच्छा, केक को बेक करने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें एक कप नमक डाल दिया है फैलाकर और बीच में एक कटोरी या स्टैंड रख देंगे। इस तरह से रख के मैंने मीडियम फ्लेम पर इसे 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लिया है। अब इसमें हम अपना केक टिन रख देंगे और कढ़ाई पर ढक्कन लगा देंगे और इस पर कोई वेट रख देंगे इस तरह से। और गैस की फ्लेम को पाँच मिनट मीडियम पर रखेंगे और फिर एकदम स्लो पर कर देंगे और 30 से 35 मिनट इसे बेक करेंगे। अच्छा, एक बात का ख्याल रखिएगा कि 20 मिनट से पहले ढक्कन बिल्कुल नहीं खोलिए। 40 मिनट्स हो गए हैं। अब हम इसमें नाइफ़ या टूथपिक डालकर देखते हैं। ये देखिए नाइफ़ हमारा बिल्कुल क्लीन आ रहा है, इसका मतलब केक रेडी है। तो चलिए इसे किसी टॉवल से पकड़कर निकाल लेते हैं। अच्छा, इसे हम गरम-गरम डीमोल्ड नहीं करेंगे, 10 से 15 मिनट के लिए इसे टॉवल या प्लेट से ढक करके रख देंगे, थोड़ा सा नॉर्मल हो जाएगा, फिर इसे हम डीमोल्ड करेंगे और निकालेंगे। और इतनी देर में हम चॉकलेट Ganache रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने लिया है डार्क चॉकलेट कंपाउंड, सौ ग्राम के करीब है ये। इसे इस तरह से हम बारीक बारीक काट लेंगे। अब हम एक पैन या बाउल में गर्म पानी लेंगे और उस पर एक बाउल रख देंगे। बाउल पानी में टच नहीं होना चाहिए, बस उसकी स्टीम से वो गर्म होता रहेगा। और हम इसमें डालेंगे चॉकलेट और धीरे धीरे से चलाते रहेंगे। आप देखेंगे कि ये मेल्ट होने लगी है थोड़ी देर में। दो से तीन मिनट लगा है। देखिए ये कम्प्लीटली मेल्ट हो गई है। तो हम इसमें डालेंगे तीन टीस्पून दूध और इसको मिक्स कर लेंगे।
तो देखिए अब अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब हम इसे शाइनी और ग्लॉसी बनाने के लिए इसमें डालेंगे आधा टीस्पून बटर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा मज़ेदार सा पोरिंग चॉकलेट Ganache बिल्कुल तैयार है। तो देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल शाइनी, ग्लॉसी, बिल्कुल मार्केट जैसा लग रहा है ना। इतनी देर में केक भी थोड़ा ठंडा हो गया है तो इसे इस तरह से चाकू से पहले साइड से अलग कर लेंगे और बस उल्टा करके ज़रा सा टैप करेंगे और ये निकल जाएगा। पेपर को हटा देंगे और देखिए हमारा केक बिल्कुल सॉफ्ट, शाइनी, फ्लफ़ी बना है। अब हम केक को अपने दो पार्ट में कट करेंगे। देखिए कितना सॉफ्ट बना है और जाली देखिए इसमें आपको खुद ही अंदाज़ा हो गया होगा कि कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी केक बना है। इस रेसिपी को फॉलो करके आप भी एक ही बार में बिल्कुल परफेक्ट केक बना लेंगे। अब हम इस पर लगाएंगे शुगर सिरप। इससे हमारा केक जो है वो सॉफ्ट और मॉइस्ट बना रहेगा। और फिर एक लेयर ब्रश से हल्की सी चॉकलेट Ganache की लगा देंगे। और फिर केक का दूसरा पार्ट उस पर रख देंगे और इस पर चॉकलेट Ganache डाल देंगे और इस तरह से हर तरफ स्प्रेड कर लेंगे। वाह, देखिए कितना शाइनी, कितना बेहतरीन लग रहा है। इसको 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए फ्रीज़ में रख देंगे और इतनी देर में केक के डेकोरेशन के लिए Icing तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने आधा कप व्हिपिंग क्रीम लिया है, ये बिल्कुल ठंडी है और इसे हम विस्क करेंगे। स्टार्टिंग में बिल्कुल स्लो पर, यानी एक पर हम तीन मिनट के लिए व्हिप करेंगे और फिर इसकी स्पीड धीरे धीरे बढ़ाएंगे। अब देखिए तीन मिनट में ये थोड़ा सा लाइट होना शुरू हुई है, तो अब हम इसकी स्पीड बढ़ाकर तीन कर देंगे और फिर अगले तीन मिनट हम इसे व्हिप करेंगे। अब ये थोड़ा और लाइट हो गया है, इसमें थोड़े पीक बन रहे हैं लेकिन वो फिर गिर जा रहा है, तो इसे हम और अभी व्हिप करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपको लगे कि ये मेल्ट हो रहा है तो इसके नीचे बर्फ़ रख दें एक पैन में और फिर उस पर बाउल रख दें और तब व्हिप करें। अब इसे हम फुल पर चलाएंगे, मैंने सात पर चलाया है। अब इसे सात से आठ मिनट और इसको व्हिप करेंगे और हर तरफ घुमाते रहेंगे। जब इस तरह से पीक बनने लगे तो समझिए कि ये अच्छे से व्हिप हो गया है।
अब देखिए बाउल को उल्टा भी करेंगे ना तो क्रीम नहीं गिरेगी। अब पाइपिंग बैग को इस तरह से ग्लास में रख करके इसमें हम क्रीम को भर लेंगे। केक भी हमारा सेट हो गया है तो केक को निकालेंगे और उसको साइड से जो एक्स्ट्रा Ganache वगैरह लगे हुए हैं उसको क्लीन कर लेंगे और एक साफ़ प्लेट में इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब अपनी मनपसंद की डिज़ाइंस और फ्लावर्स बना लें। फ्लावर बनाना बहुत आसान है, एक दो बार बनाइएगा तो बनने लगेगा। और यकीन मानिए, जब आप ख़ुद से कुछ बनाते हैं ना तो अपने मन को भी बहुत खुशी मिलती है और घर के लोग भी बहुत खुश होते हैं। और इस तरह से मैंने साइड्स पे भी बॉर्डर बना दिया है। अब क्रीम में मैं दो ड्रॉप पिंक कलर डालूँगी और हल्के हाथों से मिक्स करके इसे भी पाइपिंग बैग में डाल लेंगे। और सेंटर में पिंक कलर से एक बड़ा रोज़ और कुछ छोटे छोटे रोज़ेस बना लिए हैं। अब चेरी से गार्निश करेंगे और हमारा बहुत ही टेस्टी, सॉफ्ट, चॉकलेटी केक बहुत ही आसानी से घर में रेडी है। ये केक बच्चों को तो बहुत पसंद होता ही है और बड़े भी बड़े शौक़ से खाते हैं और घर पर अपनों के हाथ का बना हो तो मज़ा भी दोबाला हो जाता है।
तो फटाफट से बनाइए, खाइए, मज़े करिए और अपनी फैमिली को भी मज़े कराइए। आप लोग मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से हमारा हौसला बढ़ता है और अगली वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन भी मिलता है और आपके लाइक और कमेंट्स का हमें इंतज़ार रहता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी और इस रेसिपी को आप लोग लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए तो इससे आपको हमारी रेसिपी सबसे पहले देखने को मिलेंगी।